नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज मैं दिखाऊंगे आपको कुलकता की दूसरी नरस्तरी जहां से मैं जादा तर प्लांट्स खरीती हूँ और ये देख लीजिए उसका पता अगर आप रहते हैं हाँ पर तो आप देख सकते हैं हाँ से प्लांट तो आप हमेशा कहते हैं कि मैं इतने सस्ते कहां से प्लांट ले लेती हूँ तो ये है वो नरस्तरी मैं जादेतर इसी से लेती हूँ दिख रही होगी आपको उसके मुकाबले जो मैंने पहले वीडियो डाला था ये छोटी नरस्तरी है वहां से मैं कभी कभी लेती हूँ उस नरस्तरी से पो लेकिन यह जो इस टाइब की नर्सरी होती हैं जो एक माली समालता है और एक छोटी सी जगा में होती हैं यहां से हम पोधे लेते हैं तो हम कहके भी थोड़े बहुत पैसे कम करवा लेते हैं और यह हमें बहुत अच्छे और सही रेट में हमें पोधे देते हैं तो मैं हमेशा तो मैं जब भी पोधे लेती हूँ, जो छोटी छोटी नरस्री होती हैं, आप उनसे पोधे खरीदें, वहां से हमेशा आपको कम रेट में पोधे मिलेंगे, और आप थोड़ा बहुत कम भी करवा सकते हैं, और जादातर सभी पोधे हमें इस नरस्री में मिल जाएंगे, कभी कि हमें कोई प्लांट नाम ले नहीं तो जादा तर सभी प्लांट इसमें होते हैं और अब जैसे कि मौसम चल रहा है फूलों वाले जितने पोधे हैं उनका ठंड आ गई है तो सारे जितने भी फूल वाले पोधे वो आ चुके हैं इस नर्सरी में भी तो यह जो अभी मैंने प खुब अच्छे से खुब बड़े पोधे तो और गुलाब का जादस जादा चालिस विया पचास रुपे तक अराम से पोधा मिल जाता है चालिस मगर आप कैई प्लांट ले रहे हैं तो चालिस में ही लगा लेता है तो कोलियस के भी पोधे सारे 30-30 रुपे के मिल जाते है और गैंदा तो 25 रुपे का अराम से दे देता है तो काफी सही रेट रहते हैं जितने भी क्रोटोन हैं जितने भी इंडोर प्लांट से सारे जितने भी पोधे हैं 50 रुपे तक अराम से मिल जाते हैं और गमलों का रेट भी यहाँ पर सही रहता है अगर आपको गमले लेने ह तो मिट्टी के मैं तो ज्याद तर मिट्टी के ही गमले लेती हूं तो अच्छे रेट में मिलते हैं और बढ़िया रहते हैं तो आप ऐसी नर्सरी से हमेशा पोधे ले जो इस तरह की छोटी छोटी नर्सरी हो तो हहां से आपको सही रेट में हमेशा पोधे मिलेंगे तो दोस